हमने दुबई कार्निवाल देख लिया, Ambikapur का जो बना हुआ है। उसके बाद हम चलते हैं आगे। आज सभी माताओं का जितना भी durga pandal बना हुआ है उतना में घूमने का आज हम लोग प्लान बना के रखे हैं, तो चलते हैं आगे। सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे दिखाती हूँ आगे। और ये हम पहुँच चुके हैं अभी घड़ी चौक, जो कि बहुत ही प्यारे यहाँ का सजावट किया गया है। इसके बाद हम लोग आगे देवीगंज वाले रोड पे, फिर अभी आगे हम लोग Mata jii के darshan krne। और ये है, ये इसका जगह का नाम तो मैं नहीं बता पाऊँगी, ब्रह्म रोड में आगे जाके ऐसे टर्न हम लोग किए थे उसी में जाके था। और फिर उसके बाद हम लोग प्रसाद लिए, फिर Mata jii के darshan किए। फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे नेक्स्ट जगह। और आज हम लोग सोचे हैं कि बहुत जगह से Mata jii के darshan करेंगे। फिर उसके बाद आगे हम लोग यहाँ आ, इसको बोलते हैं चौपाटी वाले चौक के पास ये Mata jii का झांकी निकाला जाता है। यहाँ रियल की ऐसे गर्ल्स लोग यहाँ Mata jii का रूप लेके ऐसे यहाँ झांकी दिखाया जाता है। इतना प्यारा प्रदर्शन, बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर दिखता है। ऐसे मैं फर्स्ट टाइम ऐसा वाला देखी दृश्य, बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और ये रियल की लड़की होती हैं, हाँ, मतलब ऐसे जो माता बनी है, देखो कितना ही प्यारा काली माता बन के बाहर आ रही हैं। बहुत ही अच्छा और सॉन्ग बज रहा है यहाँ का। दिखाया जा रहा था कि माता कैसे दुष्टों का संहार करती है। काली माता पाप को दूर करती है, पुण्य का प्रतीक। बहुत ही सुंदर कलाकृतियाँ दिखाई जाती है। चौपाटी चौक पर है, आप सभी आकर के देख सकते हैं। ये हमेशा सालों साल दिखाया जाता है। नवरात्रि के नौ दिन देवीय darshan कराया जाता है और इनका देख कर के बहुत अच्छा लगता है ये सारा पूरा दृश्य। और इसके बाद हम लोग चलते हैं, आगे जाएंगे। इससे पहले हम लोग इसको देख लेते हैं। बहुत ही अच्छा Mata jii का प्रस्तुति। और ये मैं इसके बाद हम जाएंगे एक जगह और। सो उसी के जस्ट सामने ही ये मेडिटेशन सेंटर, बहुत ही अच्छा। हम लोग इसके अंदर चलते हैं, चलिए आपको भी दिखाती हूँ। हम लोग आगे मेडिटेशन सेंटर में यहाँ ये बताया जाता है जीवन और मृत्यु के बारे में, सच्चाई कि क्या है, कैसे है, जीवन का चक्र कहाँ से होकर गुजरता है, क्या क्या उसमें फेस करना पड़ता है, क्या है, कैसे है, भगवान तक का सफ़र दिखाया जाता है। सो यही पर एंड होता है हमारा वीडियो।